owaisi का ये काम रखा जाएगा इतिहास के अंदर याद, क्योंकि जो उनने संसद के अंदर कर दिखाया है। यूं तो बाबा साहब का नाम कई बार लेकर लोगों ने शपथ ग्रहण करी है, लेकिन owaisi ने ऐतिहासिक शपथ ली है और वो शपथ ऐसी थी कि उसमें जय श्री राम वंदे मातरम के नारे लग रहे थे। उस समय owaisi ने जय भीम का अपना उद्घोष किया, जिससे सारी संसद छम पड़ गई। लोकसभा में शपथ ग्रहण के समय समाप्ति पर जय भीम का नारा देकर भारत के दलित समझें या नहीं समझें, लेकिन विश्व के अंदर एक ऐतिहासिक संदेश जरूर अमेरिका, रूस, फ्रांस, चीन में जा चुका है। भारत का भविष्य आने वाले समय में जिस तरीके से owaisi ने लोकसभा में बाबा साहब का नाम लेकर एंट्री दर्ज करा दी है, अब इस देश में ऐसा लग रहा है कि बहुत जल्दी परिवर्तन आने वाला है, क्योंकि बाबा साहब कोई मूर्ति नहीं, एक सही विचारधारा है जो कि हर व्यक्ति को जीने का सही मार्ग दिखाती है तथा भाईचारे को बढ़ाती है। और अब बाबा साहब के विचारों को सभी समझने लगे हैं, क्योंकि यह तो हमेशा ही होना चाहिए। जब शपथ संविधान की ली जाती है तो जय भीम संविधान लिखने वाले की ही होनी चाहिए, लेकिन शुरुआत होना ही बहुत बड़ी बात है। मुसलमान भाई तो हमेशा ही बाबा साहब का शपथ लेते थे, लेकिन कुछ गलत विचार वाले लोगों ने हमेशा हिंदू मुस्लिम का झगड़ा दिखाकर पब्लिक में फूट डालने की कोशिश की है, जिससे ये लोग कभी एक ना हो जाएं। लेकिन बाबा साहब का मानना था कि यदि विचारधारा सही हो तो सामने वाला एक दिन जरूर मानेगा। इसीलिए बाबा साहब ने लिखा है कि इतिहास पढ़ो और संगठित रहो, संघर्ष करो, जय भीम नमो बुद्धाय। क्योंकि SC, ST, OBC सभी लोग अब जुड़ते नजर आ रहे हैं पूरे देश के अंदर, जैसे asaduddin owaisi ने ये करके दिखा दिया है।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।